नमस्कार दोस्तों, मैं मिलिन्दर कौर, Mindhypnottism channel Canada, meditation teacher and author. दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि जो मेडिटेशन है उसको हम कैसे, उसकी टेक्निक्स को फॉलो करना है, उसमें क्या क्या हमने प्रिकॉशंस लेनी है। तो सिंपली एक बात आप समझ लो कि मेडिटेशन एक सहज टेक्निक है, एक सहज है, अपने आप में एक सहज है। ये कोई अग्रेसिव टेक्निक नहीं है कि जिसको हमने अग्रेसिवली करेंगे, जितना अग्रेसिव होके करेंगे उतना हमें ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। उल्टा जितना हम अग्रेसिव होंगे उतना ही हमें इससे जो है हार्म मिलेगा, हमारी बॉडी को हार्म पहुंच सकता है, हमारे माइंड को हार्म पहुंच सकता है। बहुत सारे लोग जो अग्रेसिवली मेडिटेशन को करते हैं, ज़ोर दे देकर वो कोई मंत्रा चैंट करते हैं या बहुत स्ट्रेस देकर कोई भी चीज का वो जाप करते हैं, किसी शब्द का जाप करते हैं, तो उनको हेडेक होती भी है, हो सकती है, लेकिन होती है हेडेक, उनका जो सिर है वो हैवी हैवी रहता है, उनको बेनिफिट होने की बजाय वो डिप्रेशन में चले जाते हैं, क्योंकि जो एनर्जी है उनकी बहुत ज़्यादा, जो एनर्जी जिसको कोई डायरेक्शन नहीं मिल रही, तो जब एनर्जी को कोई डायरेक्शन नहीं मिलती वो ऊपर उठती है, लेकिन विदाउट डायरेक्शन, विदाउट चैनलाइज, तो वो बहुत सारी एनर्जी आपको ब्रेन हैमरेज कर, कर सकती है, आपको हेडेक हो सकती है, आपको और बहुत सारी फिजिकल एंड मेंटल प्रॉब्लम्स हो सकती है। <clears throat> सो, एक बात आप अंडरस्टैंड कीजिए कि जो हमारा स्पिरिचुअलिज्म है, जो हमारा मेडिटेशन है, वो सहज में रहने की एक कला है, <clears throat> कला है, एक जीने का ढंग है। तो इसमें एक तो हमने कोई अग्रेसिव टेक्निक नहीं करनी और दूसरा हमने इसको डूइंग नहीं बनाना, इसको बीइंग बनाना है। तो जैसे इस वक्त मेरी आंखें स्क्रीन को देख रही है, मैं बोल रही हूँ, ये सब कुछ सहज में हो रहा है, मैं आराम से बोल रही हूँ, सब कुछ नेचुरली हो रहा है। अगर इसी वक्त मैं जोर जोर से चिल्लाने लगूं, चीखने लगूं, तो वो सहज नहीं रहेगा, वो एक ज़बरदस्ती किया हुआ काम बन जाएगा। और हमें ऑलरेडी पता है कि अगर हम ऐसा करते हैं तो हमें कितना नुकसान हो सकता है। सेम रूल मेडिटेशन में लागू होता है। जब हम सहज में रहकर करते हैं तो हम नेचुरल नेचुरली करते हैं, हम अपनी बीइंग में होते हैं। लेकिन अगर हम किसी यूट्यूब की टेक्निक को देखकर, किसी की सलाह लिए बिना, किसी अपने टीचर की गाइडेंस के बिना, गुरु की गाइडेंस के बिना किसी टेक्निक को ज़बरदस्ती करना शुरू कर देते हैं और हम सोचते हैं कि हमारी जो एनर्जी अनब्लॉक हो जाएगी, हमारे चक्र खुल जाएँगे तो ऐसा कुछ नहीं होगा, उल्टा आपका बहुत नुकसान होगा। सो, आपको जो है मेडिटेशन को आराम से पहले उसको अंडरस्टैंड करना है। आप जल्दबाजी ना कीजिए। जैसे हम पढ़ाई करते हैं, कोई एक्सपेरिमेंट हम लैब में जाकर करते हैं तो पहले उसकी थ्योरी को समझते हैं, फिर जाकर हम उन केमिकल्स को एक दूसरे में मिक्स करके कोई नया जो है चीज तैयार करते हैं। लेकिन अगर हम उसकी थ्योरी को समझे बिना लैब में जाए और केमिकल्स को एक दूसरे में मिक्स करना शुरू हो जाए तो करना शुरू करते तो हमें पता है कि उससे कितना नुकसान हो सकता है। इसी तरह से पहले आप अपने माइंड को समझे, आप अपने जो है आपको समझे कि वाई I am here, मेरा जो माइंड है उसमें विचार आते हैं, कैसे विचार आते हैं, क्यों आते हैं, उनमें उसके पीछे क्या रीजन है, क्या कोई मेरी ट्रेजेडी है, क्या कोई मेरा ग्रीड है, क्या कोई मेरा डर है, क्या कोई मेरा जो दूसरों के साथ जेलसी वाला फैक्टर है। क्योंकि जो भी हमारे विचार आते हैं उनमें कोई, उनके पीछे कोई ना कोई रीजन होता है, कोई ना कोई एक हमारा जो आ, कुछ इम्बैलेंस होता है हमारी लाइफ में, उसी वजह से बहुत विचार बार बार हमें आते हैं। सो उनको समझना है। फिर मेडिटेशन क्या है, क्यों करना है हमें, जब क्यों मेडिटेशन में रहना है, रीजन को जानिए, उसको समझिए, फिर कोई टेक्निक आप शुरू कीजिए गाइडेंस के लेकर किसी से। सो होपफुली आपने इस चीज़ को अंडरस्टैंड किया होगा। और आप अगर कोई मंत्र चैंट करते हैं, कोई शब्द पढ़ते हैं, शब्द का जाप करते हैं, तो उसे आराम से कीजिए, ज़बरदस्ती नहीं करना। Thank you so much दोस्तों, एंड हमारा Mindhypnottism चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए।